Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे ये बहुत ही सुंदर सा और यूनिक सा knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, लेडीज़ श्रग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के sweater में, gents half sweater, full sweater में। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से ये इस तरह से दिखता है। तो इस design को बनाने के लिए जो स्टिचेस चाहिए होंगे वो नाइन के मल्टीपल से होंगे, प्लस फोर फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है टोटल फोर रॉ का design है। तो चलिए फ़ैन बनाते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने फोर्टी नाइन फंदे लिए हैं, फोर्टी फाइव फंदे नाइन के मल्टीपल से लिए हैं, प्लस टू फंदे एक्स्ट्रा लिए हैं और दो फंदे स्टिच के होंगे। और नीचे से मैंने ये देखिए one by one ribbing stitch का बॉर्डर बनाया है। अगर आप इसे सीखना चाहते हैं तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहां जाकर आप सीख सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। ये इसकी फर्स्ट रो है और राइट साइड है। अब देखिए एज स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे बनाए, जाई डाली, दो फंदों का एक फंदा बनाया, तीन फंदे उल्टे, टू थ्री, दो फंदों का एक फंदा, जाई डाली। ये नाइन फंदों का पैटर्न है। काउंट करेंगे टू फोर सिक्स एट नाइन। फिर से इस पैटर्न को ऐसे ही बार बार रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए दो फंदे उल्टे, वन टू, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, फिर से दो फंदे उल्टे, वन टू, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, तीन फंदे उल्टे, वन टू थ्री, आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। ये देखिए यहाँ से यहाँ तक हमने फाइव पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में हमारे पास तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू, एस टी सीधा बना लेंगे। फर्स्ट रॉ कंप्लीट हो गई है, सेकंड रॉ है रॉन्ग साइड। इस रॉ में हर बार जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बनाएंगे, जाली वाले फंदे उल्टे बना लेंगे। अब देखिए एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे उल्टे, वन टू। ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदे सीधे, टू थ्री, दो फंदे उल्टे बनाए। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे उल्टे, वन टू, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे उल्टे, वन टू, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे उल्टे, वन टू, फिर से दो फंदे सीधे, वन टू, दो फंदे उल्टे, वन टू, तीन फंदे सीधे, वन टू थ्री, दो फंदे उल्टे, वन टू, लास्ट में तीन फंदे हैं, दो फंदे सीधे, वन टू, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। थर्ड रॉ है और राइट साइड है। अब देखिए एस स्टिच स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven. ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे उल्टे, सेवन फंदे सीधे, टू फोर सिक्स सेवन। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे, वन टू सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, दो फंदे उल्टे, वन टू सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, दो फंदे उल्टे, वन टू सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven, दो फंदे उल्टे, वन टू सेवन फंदे सीधे, one two three four five six seven. Last में तीन फंदे हैं, दो फंदे उल्टे, वन टू ऐसे सीधा बना लेंगे। थर्ड रो कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रो है रॉन्ग साइड, जो फंदे जैसे दिखाई देंगे वैसे ही बना लेंगे। ऐसे स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू सेवन फंदे उल्टे, one two three four five six seven. ये देखिए हमारा एक पैटर्न कंप्लीट हो गया। इसमें हमने दो फंदे सीधे, सेवन फंदे उल्टे, टू फोर सिक्स सेवन। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, दो फंदे सीधे, वन टू सेवन फंदे उल्टे, one two three four five six seven, दो फंदे सीधे, वन टू सेवन फंदे उल्टे, one two three four five six seven, दो फंदे सीधे, वन टू सेवन फंदे उल्टे, one two three four five six seven, दो फंदे सीधे, वन टू, सेवन फंदे उल्टे, one, two, three, four, five, six, seven. Last में दो फंदे सीधे, वन, टू, एस स्टिच उल्टा बना लेंगे। ये देखिए फोर्थ रॉ कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रॉ से स्टार्ट करेंगे और ऐसे ही बार बार इसकी वन टू फोर और रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.